Welcome all dear students. आज हम mppsc मेंस के GS paper 2 के part B health and education की 6 मार्कर को डिस्कस करने जा रहे हैं। गाइस, आपको 6 मार्कर में कुछ बातें विशेष रूप से ध्यान रखनी होती है, जैसे कि कभी भी 6 मार्कर आंसर को पैराग्राफ में ना लिखें क्योंकि उसके मार्क्स अच्छे नहीं मिलते हैं। बजाय इसके छोटा सा इसका इंट्रोडक्शन लिखें, कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट या विशेषताएँ जो पूछी गई है और उसका छोटा सा निष्कर्ष लिखें, क्योंकि अगर आप डिस्क्रिप्टिव लिखेंगे या बड़ा-बड़ा पैराग्राफ में लिखेंगे तो उससे चेकर को कई सारी चीज़ें ढूंढनी पड़ती है और वो आपके लिए एक नेगेटिव पॉइंट होता है। तो इसका विशेष रूप से ध्यान रखें। 6 मार्कर क्वेश्चन में जब तक आवश्यक ना हो पैराग्राफ में ना लिखें, छोटी-छोटी और ज़्यादा से ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी और कॉन्सेप्ट को लिखने का प्रयास करें जिससे आपको अच्छे से अच्छे मार्क्स मिले। जैसे कि ये जो पेपर हुआ था ये 1 अगस्त को हुआ था, जिसके 6 मार्कर को आज हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन आया था वो था मानवाधिकार अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं। ठीक है, तो जब तक हमें अधिनियम मालूम नहीं होगा हम उसकी विशेषताएं नहीं लिख सकते। अधिनियम में कुछ बहुत महत्वपूर्ण विशेषताएं दी गई है, उनके बारे में इसमें उल्लेख करना है। तो सबसे पहले छोटा सा एक इंट्रोडक्शन दे देंगे कि मानवाधिकार अधिनियम 28 सितंबर 1993 को लागू हुआ था, जिसका मूल उद्देश्य मानव अधिकारों का संरक्षण करना एवं उसका संवर्धन करना। ठीक है, देन उसकी विशेषताओं के बारे में बताएंगे कि अधिनियम की धारा 2 में मानव अधिकार को विस्तृत रूप से परिभाषित किया गया है। अधिनियम की धारा 3 व धारा 21 में राष्ट्र, राष्ट्रीय व राज्य मानव अधिकार आयोग का गठन किया गया है। अधिनियम की धारा 30, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, मानव अधिकार न्यायालय की गठन का प्रावधान किया गया है, जिसका गठन राज्य सरकारें करेगी। ठीक है, इसमें डिटेल नहीं लिखना है कि राज्य सरकार किस प्रकार से गठित करेगी, क्योंकि इससे फिर दूसरी महत्वपूर्ण बातें रह जाएगी। धारा 13 के बारे में बताएंगे कि इसमें मानव अधिकार आयोग को सिविल कोर्ट की शक्तियां दी गई है। धारा 12 का उल्लेख करेंगे, इसमें आयोग के कार्यों का उल्लेख किया गया है। और लास्ट में इसका छोटा सा कंक्लूजन लिखेंगे, अतः संक्षेप में कहा जा सकता है कि अधिनियम मानव अधिकार का संरक्षण एवं संवर्धन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट देखते हैं सूचना के अधिकार अधिनियम की प्रमुख चुनौतियां। ठीक है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इस तरह क्वेश्चन आ भी सकते हैं, तो इसे ध्यान से देखें और अच्छे से समझने की कोशिश करें। ठीक है गाइस, चलिए सूचना के अधिकार अधिनियम की प्रमुख चुनौतियां। सबसे पहले बताएंगे कि अधिनियम 2005 में लागू हुआ था और इसको लाने के पीछे सबसे बड़ा उद्देश्य देश में पारदर्शिता लाना। पारदर्शिता लाने के साथ साथ ही अगर पारदर्शिता आएगी तो शासन प्रशासन के साथ जनता का जुड़ाव अधिक से अधिक होगा, उन्हें वहाँ की ट्रांसपेरेंसी के बारे में मालूम पड़ेगा, जिससे उनके प्रशासन में विश्वास बढ़ेगा और जब विश्वास बढ़ेगा तो इसी तरीके से लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना होगी और यही लोकतांत्रिक मूल्य ही स्थापित करना एक लोकतांत्रिक देश का प्रमुख उद्देश्य होता है। ठीक है, अधिनियम की प्रमुख चुनौतियों की अगर बात करें तो इसका जो शिकायत तंत्र है कठोर कार्रवाई की जगह दोषियों का संरक्षण करता है। इट मीन्स कई बार ऐसा देखा, देखा गया कि उच्च अधिकारी निचले अधिकारों की अधिकारियों की जो एक तरह से लापरवाही होती है उनको इग्नोर कर देते हैं कहीं ना कहीं वो, क्योंकि एक ही तंत्र के भाग होते हैं हायरार्की में, तो वो कहीं ना कहीं उन चीज़ों को इतना इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं तो कई बार अधिकारी, दोषी अधिकारी भी बच जाते हैं, ठीक है। अधिनियम का दुरुपयोग व्यक्तिगत देश भाव के लिए किया जा, द्वेष भाव के लिए किया, सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा गलत लिखा है, द्वेष भाव के लिए किया जाता है, ठीक है। तो एक दूसरे की जो दुश्मनियाँ होती है उसका एक राजनीतिक दल दूसरे राजनीतिक दल, एक बिजनेसमैन दूसरे बिजनेसमैन के प्रति, इस तरह की जानकारियाँ वो प्राप्त करने की कोशिश करता है जिससे कि उसको नुकसान पहुंचाया जा सके, ठीक है। तीसरा, आरटीआई कार्यकर्ताओं की सुरक्षा का खतरा बढ़ा है। जो भी आरटीआई कार्यकर्ता इस क्षेत्र में काम करते हैं, अक्सर देखा गया कि उन्हें किसी तरीके से आ, मार दिया गया या उन्हें किसी प्रकार से नुकसान पहुंचाया गया तो उन्हें पीछे हटने पे वो मजबूर करते हैं। ज़्यादातर इसका ज़्यादातर उपयोग केवल शहरी शिक्षित वर्ग तक ही सीमित है आरटीआई का। इवन शहरी क्षेत्र में भी महिलाएं इसमें ज़्यादा उपयोग नहीं करती है, ना ही जो पढ़ा लिखा वर्ग है वो भी ज़्यादा उपयोग नहीं करता है। तो आरटीआई का उपयोग है वो बहुत लिमिटेड है, ठीक है। देश में लगभग 30-40% सूचना अधिकारियों की पद खाली पड़े हुए हैं। सूचना आयोग में बढ़ता राजनीतिक हस्तक्षेप, अभी एक अमेंडमेंट भी किया था केंद्र सरकार में जिसमें उनकी नियुक्ति केंद्र सरकार के हाथ में आ गई थी। तो इस तरह के अमेंडमेंट जो हो रहे हैं वो आरटीआई अधिनियम को कमज़ोर कर रहे हैं, ठीक है गाइस। नेक्स्ट देखते हैं, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गाइस जो है एक मध्यम इकाई है जो कि जनपद स्तर पर स्थापित किए जाते हैं और इसकी जनसंख्या जनसंख्या का जो क्राइटेरिया है वो अस्सी हज़ार से लगाकर एक लाख बीस तक रखा गया है, ठीक है, ठीक है। तो ये ये क्राइटेरिया में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र स्थापित किए जाते हैं, तहसील या जनपद स्तर पर इनको स्थापित किए जाते हैं। इनकी विशेषताएं अगर देखें तो इन केंद्रों में न्यूनतम चार विशेषज्ञ सर्जन, कई बार एक या दो भी होते हैं। उसके साथ ही फिजिशियन, स्त्री रोग विशेषज्ञ, बाल चिकित्सक होते हैं। इनकी सहायता के लिए इक्कीस पैरामेडिकल ऑफिसर्स और अन्य अधिकार कर्मचारी होते हैं। इसमें तीन डोर थर्टी इंडोर बिस्तरों के साथ एक operation theatre, x-ray, labour room एवं प्रयोगशाला सुविधाएं होनी चाहिए, ठीक है, ये होनी चाहिए, ठीक है, बट होती नहीं है। यह चार प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के लिए एक रेफरल सेंटर के रूप में कार्य करता है और प्रसूति देखभाल और विशेषज्ञ परामर्श के लिए सुविधाएं प्रदान करता है, ठीक है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में उन्नयन हेतु स्थापित किया गया है, ठीक है, मतलब प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के ऊपर या उससे बेहतर सुविधाओं को देने के लिए स्थापित किया गया। ये केंद्र ये केंद्र एक्सरे और लेबोरेटरी सुविधाओं से युक्त होते हैं। साथ ही इन केंद्रों पर सर्जरी, मेडिसिन, स्त्री रोग विशेषज्ञ भी उपलब्ध होते हैं। तो ये सब बातें आप कहीं ना कहीं अगर लिखेंगे तो आपका प्रभावशाली उत्तर हो जाएगा। ज़्यादातर कॉपी चेक करने में देखने आता है बहुत सामान्य सी बातें लिखते हैं और उसके बाद अच्छे मार्क्स की एक्सपेक्टेशन करते हैं, जो कि कभी भी पॉसिबल नहीं होगा जब तक कि क्वेश्चन से संबंधित कई महत्वपूर्ण जानकारी आप नहीं लिखेंगे। आपको बहुत अच्छे मार्क्स नहीं मिलेंगे, दो या तीन मिलेंगे, ढाई मिलेंगे, जो कि आपको कभी भी अच्छा स्कोर नहीं करवा सकते हैं। तो इन चीज़ों को ध्यान रखेंगे।
निःशक्तजन के लिए कल्याणकारी कार्यक्रम, ठीक है, तो जल्दी से देख लेते हैं निःशक्तजन के लिए। आ, सबसे पहले तो एक अधिनियम देख लेते हैं, निःशक्तजन अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे, समान अवसर अधिकार संरक्षण और पूर्व भागीदारी, पूर्ण भागीदारी, समान अवसर अधिकार संरक्षण और पूर्ण भागीदारी, इसका जो अधिनियम का पूरा नाम है। यह अधिनियम शैक्षणिक संस्थान और सरकार द्वारा सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में तीन प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था करता है। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे पॉइंट इसका जो है मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम, मानसिक रोगियों के लिए नर्सिंग होम में प्रवेश एवं भरण पोषण, ठीक है, उनकी चिकित्सा तथा कानूनी सहायता संभव बनाता है। थर्ड पॉइंट लिखेंगे भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम 1992, निःशक्तजनों की शिक्षा एवं उनसे जुड़े पेशेवर कार्यक्रमों आदि के संदर्भ में विशेष प्रावधान करता है। नेक्स्ट देखेंगे निःशक्त निःशक्तजन व्यक्ति निःशक्तजन व्यक्ति अधिनियम 2012, विकलांगता की परिभाषा, भेदभाव उन्मूलन, उन्हें आवासीय सुविधा प्रदान करना, आरक्षण बढ़ाकर पाँच प्रतिशत करना, साथ ही निःशक्तजनों के लिए राष्ट्रीय एवं निःशक्तजनों पर अपराध करने पर आईपीसी प्रावधानों से अधिक दंड की व्यवस्था की सिफारिश करता है और निःशक्तजन व्यक्ति के लिए राष्ट्रीय नीति। तो इस तरह ये पाँच छः योजनाएं लिखेंगे, शॉर्ट में लिखेंगे, जिससे कि अधिक से अधिक आपको नंबर मिले। ठीक है, आप में से ज़्यादातर को मैं ये बताना चाहूँगा कि आप आंसर में जब तक रिफाइनिंग नहीं लाएंगे, क्वेश्चन से संबंधित ज़्यादा से ज़्यादा योजनाएं, डेटा, पॉइंट्स, विशेषताएं नहीं लिखेंगे, तब तक आपको अच्छा मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो इसका विशेष रूप से ध्यान रखें। पारिवारिक स्वास्थ्य, यह जनसंख्या के विभिन्न समूहों में व्याप्त स्वास्थ्य समस्याओं से संबंधित है। स्वास्थ्य समस्याओं के साथ ही स्वास्थ्य का संरक्षण संवर्धन भी इसी में शामिल होता है। बट एक पारिवारिक को एक इकाई के रूप में देखा जाता है और उसकी संपूर्ण स्वास्थ्य को इसमें सम्मिलित किया जाता है। पारिवारिक स्वास्थ्य में पोषणात्मक स्वास्थ्य दोनों समस्या, पारिवारिक स्वास्थ्य में पोषणात्मक और स्वास्थ्य दोनों समस्याओं की पहचान, रोगों के कारण, रोकथाम एवं नियंत्रण इसमें शामिल होता है। तो एक ये इंटीग्रेटेड पूरा कंप्लीट पैकेज है जिसमें स्वास्थ्य से संबंधित सभी चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। व्यक्तिगत एवं पारिवारिक प्रयासों द्वारा रोगों से संरक्षण तथा स्वास्थ्य को बनाए रखना पारिवारिक स्वास्थ्य है। ठीक है, पारिवारिक स्वास्थ्य के क्षेत्र में समस्या क्या क्या है? एक तो भारत में, भारत जैसे देश में नशीली दवाओं का उपयोग जो गरीब वर्ग है उसमें काफ़ी ज़्यादा है। विकलांगता और पुनर्वास, इसके लिए योजनाएं भी है और विकलांगता भी अधिक है, पुनर्वास से संबंधित समस्याएं भी है। ठीक है, प्रजनन स्वास्थ्य, परिवार नियोजन, कानूनी गर्भपात, किशोर अपराध, किशोर गर्भावस्था, सुरक्षित मातृत्व, पोषण संबंधी कमियां, तो इन सब, ये सब समस्या है पारिवारिक स्वास्थ्य के क्षेत्र में और इन सभी का निराकरण करना, उनकी पहचान करना, यही सभी पारिवारिक स्वास्थ्य के अंतर्गत आता है। ठीक है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाओं में निम्न कमियां हैं जिसके कारण ग्रामीण लोगों को कई स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो ये जो क्वेश्चन था, ये ग्रामीण क्षेत्र में स्वास्थ्य सेवाओं की निम्न कमियों के बारे में क्वेश्चन था कि क्या-क्या कमियां हैं, तो बताएंगे कमियां बहुत सारी है जिसके कारण उन्हें कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। जैसे स्वास्थ्य संबंधी आधारभूत ढांचे की कमी, छियासठ प्रतिशत ग्रामीण भारतीयों के पास दवाओं की उपलब्धता नहीं है, इजीली वो प्राप्त नहीं कर पाते, इसीलिए वो दूसरे वे में जो झोला छाप डॉक्टर हैं या उनकी मदद लेते हैं, क्योंकि उनके पास दवाइयाँ भी उपलब्ध होती है। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे, इकतालीस प्रतिशत ग्रामीण जनों को स्वास्थ्य सेवाओं के लिए औसतन तीस किलोमीटर से ज़्यादा यात्रा करनी पड़ती है। देश में स्त्री रोग विशेषज्ञ और चिकित्सकों के चालीस प्रतिशत पद खाली है और वह भी ज़्यादातर ग्रामीण क्षेत्रों में। हाल के वर्षों में आंकड़ों के अनुसार गांवों में अट्ठासी या अट्ठासी प्रतिशत विशेषज्ञ डॉक्टरों तथा तिरेपन प्रतिशत नर्सों की कमी है। यहाँ पर सही लिखा हुआ नहीं नर्स, ठीक है, नर्सों की कमी है। शहरों में छः डॉक्टर प्रति दस हज़ार संख्या में, वहीं ग्रामीण क्षेत्र में तीन डॉक्टर प्रति दस हज़ार की संख्या पर है, तो ये रेशो बहुत ज़्यादा कम है। देश में पचासी परसेंट रेडियोग्राफर तथा अस्सी प्रतिशत लैब टेक्नीशियन की कमी है। तो ये कई सारी ऐसी कमियां हैं जो भारत की स्वास्थ्य व्यवस्था को कमज़ोर बनाती है। पर इसके साथ ही हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि जैसे कोरोना जैसी महामारी के समय भी हमारा देश आज काफ़ी कुशलता के साथ कोरोना का सामना कर रहा है। देश के डॉक्टर, नर्स और संपूर्ण स्टाफ बहुत ही बेहतरी के साथ देश में कोरोना के साथ लड़ाई लड़ रहा है और देश को बचा के रख रहा है। तो जितनी कमियां दिखी है उसके बाद भी हम लोग कमज़ोर नहीं है, स्ट्रांग है, ठीक है, और आगे ये सब कमियां भी दूर हो जाएगी, इसे भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, आयुष्मान भारत योजना के बारे में बता क्वेश्चन पूछा गया था, तो बताएंगे कि आयुष्मान भारत योजना यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के उद्देश्य से या उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए भारत सरकार की एक प्रमुख योजना है। ठीक है, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज मीन्स सभी का बेहतर स्वास्थ्य और उनकी सुरक्षा का एक, एक प्रकार से बोल सकते हैं कि वादा करना, ये सरकार ने वादा किया है इस योजना के माध्यम से। प्रमुख योजना है। आयुष्मान भारत का प्रक्षेपण राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति सत्रह द्वारा अनुशासित किया जाता है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, ये इसलिए ध्यान रखना है कि प्री में भी क्वेश्चन आ सकता है कि आयुष्मान भारत किस नीति के तहत अनुशासित किया गया। ठीक है, इसका प्रमुख उद्देश्य कोई भी पीछे ना छूटे, ये आप ध्यान रखेंगे क्योंकि ये प्री में आ सकता है। चलो, इसकी कुछ विशेषताएं। आयुष्मान भारत दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजनाओं में से एक है या है, जिसका उद्देश्य प्रति परिवार प्रतिवर्ष पाँच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज करने की गारंटी देना है। माध्यमिक और तृतीयक स्वास्थ्य सेवाओं के लिए दस करोड़, लगभग दस करोड़ से अधिक गरीब और वंचित परिवारों या लगभग पचास करोड़ लाभार्थियों को मुहैया मुहैया कराना, जो भारतीय आबादी का चालीस प्रतिशत है। ठीक है, ये पचास प्रतिशत का भी कहीं ना कहीं दावा किया गया है। यह पहल सतत विकास लक्ष्यों जो एस डी जी एस है और इसकी रेखांकित प्रतिबद्धता को पूरा करने के लिए तैयार किया गया। ठीक है, जो वैश्विक एक गोल है, सभी का साझा गोल है, उसको पूरा करने के लिए भी ये एक प्रमुख भूमिका निभाता है।
मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कुपोषण को दूर करने हेतु प्रयास, तो मैं यहाँ पर शॉर्ट में कुछ अभियान बता देता हूँ। आपका, आप इन अभियानों को डिटेल करने की कोशिश करें, क्योंकि मैं सब कुछ नहीं बताना चाहता हूँ, कुछ आपके लिए भी छोड़ना चाहता हूँ। तो जल्दी से देख लेते हैं कौन-कौन से अभियान है। प्रोजेक्ट मुस्कान, बालिका समृद्धि योजना, सबला योजना, ठीक है, मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना, अटल बाल मित्र योजना, प्रोजेक्ट शक्तिमान, बाल संजीवनी, नेक्स्ट है बाल शक्ति योजना, ये विन हटा दीजिएगा, मंगल दिवस योजना, लालिमा अभियान, बालवाड़ी पोषण कार्यक्रम, ये सभी मध्य प्रदेश सरकार के कहीं ना कहीं या तो महिलाओं में या फिर उनके बच्चों को रक्त संबंधी कमी या कुपोषण संबंधी कमियों को ही खास करके दूर करने के लिए ये ये अभियान चलाए गए हैं और अलग-अलग क्षेत्रों में और अलग-अलग स्कीम्स के साथ ये प्रोग्राम मध्य प्रदेश में चलाए जाते हैं। तो खासकर आप योजनाएं तो याद रखिए, उसमें ज़्यादातर ये रक्त संबंधी या पोषण संबंधी ही है या फिर आर्थिक सहायता से संबंधित योजनाएं हैं। इनको थोड़ा-थोड़ा डिटेल करें, लिखेंगे कब शुरू किया गया, मुख्य उद्देश्य क्या है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट पूछा गया था क्वेश्चन, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, ठीक है, आयोग के बारे में पूछा गया था, तो बताएंगे कि इसकी स्थापना 5 मार्च 2007 को हुई थी। और नेक्स्ट लिखेंगे इसकी स्थापना जो है 5 मार्च 2007 को हुई थी, 5 के अधिनियम के तहत, ठीक है। और इसका उद्देश्य क्या था, बच्चों को जो अधिकार दिए गए जैसे समानता, 6 से 14 वर्ष की उम्र तक मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा, बाल मजदूरी पर रोक आदि की निगरानी के लिए हुई है, ठीक है। तो आयोग के बारे में भी कार्यों का उल्लेख कर देंगे कि कानून के तहत एक खास समय में बाल अधिकारों की सुरक्षा एवं जांच करना, समीक्षा करना, उनके प्रभावी क्रियान्वयन के लिए उपाय एवं अनुशंसा करना, केंद्र सरकार को वार्षिक रूप से या जैसा कि आयोग को सही लगता है उन सुरक्षा प्रावधानों के कार्य पर रिपोर्ट प्रस्तुत करना, आतंकवाद, सांप्रदायिक हिंसा, दंगे, प्राकृतिक आपदाओं, घरेलू हिंसा, एच I V AIDS, देह व्यापार, दुर्व्यवहार, उत्पीड़न, शोषण, पोर्नोग्राफी, वेश्यावृत्ति द्वारा प्रभावित बच्चों के उन कारकों की जांच करना जो उनके अधिकारों को वंचित करते हैं, अधिकारों से वंचित करते हैं, उपयुक्त उपचारात्मक उपायों की अनुशंसा करना। तो केवल ना केवल इन सब चीज़ों से आइडेंटिफाई करना, उनके कारणों को भी निकालना और उनके लिए कैसे बचाव किया जाए उसका अनुशंसा भी करना इसमें शामिल है। बाल अधिकारों के क्षेत्र में अनुसंधान का संचालन करना, ठीक है गाइस, तो ये कहीं ना कहीं उनके लिए रिसर्च भी इसमें सम्मिलित है जिससे कि उनका जीवन बेहतर हो सके। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की स्थिति के बारे में एक क्वेश्चन था हमारा, ठीक है। तो असंगठित क्षेत्र कौन सा होता है पहले ये बताएंगे। ऐसा क्षेत्र जिनकी कहीं ना कहीं आर्थिक, एक तरीके से ऐसा आर्थिक क्षेत्र में लगे हुए लोग जिनकी किसी भी प्रकार की गारंटी नहीं होती, ना उनकी जॉब की गारंटी होती है, उनका शोषण अलग होता है, कोई भी संगठित नियम कानून नहीं होता है, वे सभी क्षेत्र में काम करने वाले लोग असंगठित क्षेत्र के श्रमिक कहलाते हैं। और उनकी स्थिति के बारे में अगर बात करें तो उनकी आर्थिक सामाजिक ऐसी स्थितियों के बारे में वर्णन करना है तो इसमें ये बताएंगे कि उनके साथ क्या होता है, ठीक है। स्थिति तो खराब ही है उनकी, आर्थिक भी खराब है, सामाजिक भी खराब है, राजनीतिक भी खराब है, सभी प्रकार से खराब है। तो खराब है तो उनके साथ होता क्या है उसमें, उसमें होता है अनौपचारिक क्षेत्र के श्रमिकों से जाति एवं समुदाय आधारित भेदभाव होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। जाति शब्दक सूचों से उन्हें गाली दी जाती है। अनौपचारिक क्षेत्र के श्रमिकों को मौसमी बेरोजगारी की समस्या का सामना करना पड़ता है। असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों पर ट्रेड यूनियन ध्यान नहीं देते हैं। ट्रेड यूनियन अक्सर बड़े-बड़े क्षेत्रों में जो संगठित क्षेत्रों में वहीं पर प्रभावी काम कर पाती है, ठीक है। ठेका मजदूरों पर भी ट्रेड यूनियन ध्यान नहीं देते हैं। साक्षरता की कमी है, सामाजिक समस्या है, वेतन संबंधी कानून से वो अनजान है एक तरीके से। विकसित तकनीक के अभाव में औद्योगिक दुर्घटना उनकी जहाँ पर निचले स्तर पर बहुत अधिक होती है, जिनसे उनको जान गंवाना पड़ता है। महिला श्रमिकों के स्थान दुर्व्यवहार, मतलब जहाँ पर काम करते हैं उनसे दुर्व्यवहार होता है, उनका वेतन भी कम होता है। अनौपचारिक क्षेत्र के श्रमिक ऋणग्रस्तता और बंधुआ मजदूर से भी ग्रसित होते हैं, ठीक है। इस तरीके से कार्यस्थल बिखरे एवं दूर दूर होते हैं। तो ये कुछ प्रमुख उनकी स्थिति है जो कि उनके साथ हो रहा है, ठीक है। गैर संक्रामक रोग, गैर संक्रामक रोग क्या होते हैं? तो ऐसे रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलते हैं, जैसे संक्रामक फैलते हैं और गैर संक्रामक एक व्यक्ति से दूसरे में नहीं फैलते हैं, उन सभी रोगों को गैर संक्रामक रोग कहते हैं, ठीक है। इनमें कौन-कौन से रोग होते हैं? मधुमेह, कैंसर, कंठमाला या ग्वाइटर बोलते हैं, पक्षघात या लकवा, सिजोफ्रेनिया और हृदय रोग, जोड़ों का दर्द, ये सभी गैर संक्रामक रोग में आते हैं। तो क्वेश्चन जो था गैर संक्रामक रोगों के बारे में क्या जानते हैं, तो पहले बताएंगे है क्या ऐसी बीमारी जो एक व्यक्ति से दूसरे, एक के द्वारा दूसरे में ना फैले या आ, किसी भी प्रकार की आ, छूने से फैले नहीं, वैसी बीमारी गैर संक्रामक होती है। इसमें मधुमेह के बारे में बताएंगे। इसमें रोग, यह जो रोग है अग्नाशय के खराब होने के कारण होता है। इसमें अग्नाशय की कोशिका पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन हार्मोन का निर्माण नहीं करती है। कैंसर मनुष्य के कैंसर की बात करें तो एक अनियंत्रित गुच्छा कोशिका का जो निर्माण होता है वो अनियंत्रित हो जाता है और उसी का वो कैंसर हो जाता है। तो अस्थि से लगाकर शरीर की बाहरी स्किन तक ये कहीं पर भी कोशिकाओं का अनियंत्रित गुच्छा बनने लगता है तो उसे कैंसर कहते हैं। कंठमाला रोग की अगर बात करें या घेंघा रोग, तो ये भी एक गैर संक्रामक रोग है और हमारे शरीर के अंदर थायराइड ग्रंथि के हार्मोन थायरॉक्सिन की कमी के कारण गला सूख जाता है, ठीक है। भोजन में आयोडीन की कमी के कारण होता है। लकवा वगैरह के बारे में बताएंगे, सिजोफ्रेनिया और हृदय रोग, जोड़ों आदि के बारे में इसमें बताना था। तो गाइस ये हमने सभी सिक्स मार्कर को डिस्कस किया है, उनकी बारीकियों को समझा है और विशेष रूप से मैंने ये भी बताने की कोशिश करी है कि आपको मार्क्स कम आते हैं, दो या तीन आते हैं तो वो आपके लिए लाभदायक नहीं है। जब तक कि आप बहुत छोटा सा अच्छा निष्कर्ष, जब तक कि उसका छोटा सा इंट्रोडक्शन और महत्वपूर्ण पॉइंट विशेषता नहीं लिखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा फैक्चुअल जानकारी नहीं लिखेंगे सिक्स मार्कर में, आपको अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे और अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे तो ओवरऑल मेंस क्वालिफाई नहीं होगा। तो इसलिए इस लेक्चर पे ध्यान दें, इसकी पॉइंट्स को देखें और इस तरीके से अपने आंसर भी सुधारने की कोशिश करें। ठीक है गाइस, आशा करता हूँ आपको लेक्चर समझ में आया हो होगा और वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है WIN IAS के यूट्यूब चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। Thank you for watching.